हेलो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में सीखने जा रहे हैं चावल का मूल्य ज्ञात करना। यानी कि दोस्तों देखिए, अगर हम बाज़ारों में जाते हैं तो हमें कोई वस्तु kilogram में ना लेकर ग्राम में लेना पड़ता है, तो उसका मूल्य हम कैसे पता करेंगे, आज हम इस वीडियो में पूरी तरीके से आसानी से हल करना सीखेंगे, इसलिए आप वीडियो को अंत तक जरूर देखना। तो देखिए दोस्तों, प्रश्न हमारे पास दिया क्या है। प्रश्न हमारे पास दिया है दस के जी चावल का दाम चार सौ रुपये है, तो तीन सौ ग्राम चावल का दाम क्या होगा। तो देखिए दोस्तों, हमारे पास दिया है दस kilogram चावल का मूल्य चार सौ रुपये और हमसे पूछा है ग्राम में, यानी कि तीन सौ ग्राम चावल का मूल्य क्या होगा। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हम आसानी से आपको हल करना सिखाएंगे। तो यहाँ पर लिखेंगे दोस्तों हम दस के जी चावल का दाम हमारे पास दिया है चार सौ रुपये, चार सौ रुपये। उसके बाद देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम पता करेंगे कि हमारे पास एक के जी चावल का दाम क्या होगा। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर लिखेंगे हम एक के जी बराबर चार सौ। अब इस दस को बाईं तरफ वाले अंक को हम दाहिनी तरफ लेकर आते हैं तो हमारा बटे में जाता है, यानी कि यहाँ से हम दस से भाग लगा देंगे। तो दस से भाग लगाएंगे तो कितना होगा, यहाँ पर हो गया हमारे पास चालीस रुपये। यानी कि दोस्तों एक केजी, एक केजी चावल का मूल्य चालीस रुपये है। तो देखिए अब हम देखेंगे कि एक केजी बराबर होता क्या है। तो यहाँ से एक kilogram बराबर होता है एक हज़ार ग्राम। एक kilogram बराबर होता है दोस्तों हमारे पास एक हज़ार ग्राम। तो एक हज़ार ग्राम को हम क्या लिख सकते हैं, एक हज़ार ग्राम बराबर चालीस रुपये। यहाँ पर एक हज़ार ग्राम बराबर हो गया चालीस रुपये। तो हमें पता करना है कितना, तीन सौ ग्राम चावल का तीन सौ ग्राम चावल का दाम। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर अब हम एक हज़ार को हम चालीस में भाग देंगे तो हमारे पास एक ग्राम का मूल्य पता चलेगा। तो यहाँ पर लिखेंगे दोस्तों हम एक ग्राम बराबर चालीस बटे एक हज़ार। अब चालीस बटे एक हज़ार को काटेंगे कितना जाएगा, एक जीरो से एक जीरो कट गया, तो यहाँ पर बचा कितना दोस्तों, यहाँ पर बचा हमारे पास चार बटे सौ। यानी कि दोस्तों एक ग्राम, एक ग्राम चावल का मूल्य चार बटे सौ रुपये है। तो अब हमें पता करना है कि तीन सौ ग्राम चावल का मूल्य क्या होगा। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, एक ग्राम में तीन सौ से गुणा करेंगे तो हमारे पास तीन सौ ग्राम हो जाएगा। तो यहाँ से हो गया तीन सौ ग्राम चावल का मूल्य। उसके बाद यहाँ पर भी हम चार बटे सौ में तीन से गुणा करेंगे तो तीन सौ से गुणा करेंगे चार बटे सौ में दोस्तों, तो यह हो गया हमारे पास एक जीरो से एक जीरो, एक जीरो से एक जीरो, यानी कि दो जीरो से दो जीरो कट गया। तो यहाँ पर बचा कितना दोस्तों, यहाँ पर हो गया हमारे पास चार का गुणा तीन में करेंगे तो चार तिहाई बारह, तो यहाँ से हो गया हमारे पास तीन सौ ग्राम चावल का मूल्य बारह रुपये, यानी कि दोस्तों इसका राइट आंसर हो गया हमारे पास बारह रुपये। तीन तीन सौ ग्राम चावल का मूल्य होगा बारह रुपये, यही होगा हमारा राइट उत्तर। तो फिर चलिए दोस्तों, मैं आशा करता हूँ कि चावल का मूल्य अब आप लोग आसानी से पता कर लेंगे। तो फिर चलिए अगले वीडियो में कुछ अलग प्रश्नों के साथ मिलते हैं।